विक्रम लेंडर ने अचानक से चांद पर भरी हेलिकॉप्टर जैसी उडान। इस रोके वैग्यानिकों ने कर दिखाया कमाल कि देखती रह गई पूरी दुनिया। 23 अगस्थ 2023 के दिन चांद की धर्ती पर हमारे विक्रम ने लेंड किया था और उसके बाद उसका प्रग्यान रोवर एक दिन बाद बाहर आया था और तभी से लेकर 4 सितंबर तक दोनों चांद की धर्ती पर एक्सपेरिमेंट कर रहे थे और 4 सितंबर के दिन प्रग्यान और विक्रम लेंडर अपने सारे एक्सपेरिमेंट को पूरा कर चुका था और साथ ही चांद की मिट्टी में ऑक्सीजन और सल्फर जैसे एलिमेंट की खोज भी कर ली थी। और विक्रम लेंडर दोनों में सोलर पैनल लगाए गए थे और सूरज की अनुपस्थिती में इनका काम कर पाना नामुम्किन है लिकिन ऐसे में भी हमारे इसरो के वैग्यानिकों ने एक और कारनामा कर दिखाया है ऐसा कारनामा पहली बार किया गया है इसलिए दुनिया भर क स्ब्रेस एजेंसियां इस कारनामे को देख हैरान हो रही है यहां तक कि अमेरिका और रोस के वैग्यानिक भी अचंबहे में पड़ गए है और सोच रहे हैं कि आ पहारत के लिए एक बहुत ही बड़ी एतेहासिक जीत थी। इस्त्रों ने जानकारी देते हुए बताया था कि हमारे प्रज्यान रोवर और विक्रम लैंडर ने अपनी मिशन को सफलता पूर्वक पूरा कर लिया है। इसी बीच इस्त्रों ने विक्रम लैंडर के साथ एक बहुत खतरनाक एक्सपेरिमेंट किया है। जिसमें विक्रम लैंडर के इंजन यानि चारों थ्रस्टर्स को चालू करके चांद की सतह पर उपर की ओर उड़ाया गया। और कुछ दूरी पर उड़ने के बाद उसके स्थ चांद की सतह पर उड़ाया गया। और सबसे खुशखबरी की बात या है कि हमारे विक्रम लैंडर ने इस कारनामे को बड़ी आसानी से कर दिखाया है। का दोबारा से इंजन चालू करके चांद की सतह पर लैंडिंग करना कोई छोटी मोटी बात नहीं है। फिर भी हमारे इसरों के वैज्ञानिकों ने इस कारनामे को बड़ी आसानी से कर दिखाया है। इस प्रक्रिया के दौरान इसके चारों इंजन में फायर किया जाता इस फायर को भी विक्रम लैंडर सेहन कर लेता है। उसके बाद विक्रम लैंडर 40 सेंटीमीटर की उंचाई पर उपर की ओर उडान भरता है और 30 से 40 सेंटीमीटर की दूरी पर दूसरी जगह पर फिर से लैंडिंग करता है। अब सवाल उठता है कि चंद्रयान तीन को हमारा सॉफ्ट लैंडिंग होना इसलिए अहम है क्योंकि इससे मिशन के सैंपल लेकर लोटने की उमीदें बढ़ गई है। इस बीच चांद पर अगले एक या दो दिन में अंधीरा चाने वाला है। फिर लैंडर को अगले 15 दिन अंधीरे में गुजारने होंगे। दरसल चांद पर एक दिन धरती पर 15 दिनों के बराबर होता है। 30 अगस्त की शाम को चंद्रमा के दक्षणी धुरुफ पर चंद्रयान की लैंडिंग हुई थी। उस दौरान चांद पर दिन था और सूरज की रोशन थी। इस रोके जानकारों का कहना है कि चांद पर और विक्रम लैंडर ने पहले से ही सारे एक्सपेरिमेंट को कम्प्लीट कर लिये थे। और उसके बाद वैज्यानिकों ने उनके सारे इंस्ट्रुमेंट को बंद कर दिया था। तो वैज्यानिकों ने सोचा कि वैसे भी अब अगर ये चांद पर बंद पड़ा रहेगा त और सबसे बड़ी बात ये है कि इसमें लगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम बिलकुल पहले की तरह काम कर रहा था। जिससे यह उबढ़ खाबर जगह से बच कर समतल जगह पर लैंडिंग करता है। आपको बता दें कि लगभग सत्तर साल पहले हमारा देश अं चंद्रयान 3 के सफल होने के तुरंत बाद ही 2 सितंबर के दिन सूरज की स्टडी करने के लिए आदित्य L1 सूर्यान मिशन का भी प्रक्षेपन कर दिया गया है। जो कि आसमान में दहार मारता हुआ प्रिथवी की कक्षा में तेजी से आगे बढ़ रहा है। और दुनिया सितंबर के दिन इसकी कक्षा को बदल कर तीसरी कक्षा में प्रक्षेपन किया जाएगा। ऐसे में इसरो के व्यज्ञानिक इसके इंजन को चालू करके इसे तीसरी कक्षा में स्थापित कर देंगे। अब दुबारा हम अपने टापिक पर वापस आते हैं। विक्रम कारी के लिए बता दें कि 22 सितंबर के दिन चांद की दक्षणी धुरुफ में दोबारा से सुबह होगी वैज्यानिकों को चांद पर दूसरी सुबह होने का इंतजार है क्योंकि चांद पर रात के समय का तापमान लगभग माइनस 240 जिगरी सल्सियस तक पहुंच जाता है ऐस में शायद ही हमारा प्रज्यान, रोवर और विक्रम लैंडर दोबारा चांद पर काम कर सकेंगे क्योंकि इतनी ज्यादा ठंडी में चंद्रियान 3 के इंस्ट्रूमेंट का सही सलामत रह पाना असंभव कार्य है लिकिन अगर प्रज्यान, रोवर और विक्रम लैंडर दोब प्रयान तीन ने चांद की सतह पर सौफ्ट लेंडिंग की इसलिए आप सभी लोग विक्रम लेंडर और प्रज्यान रोवर के दोबारा से काम करने की दुआएं कमेंट बॉक्स में करते रहे इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और अपने मित्रों तक इस वीडियो को शेयर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सकें और अपने भरो से मंद चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को आल पर सिलेक्ट करना बिल्कुल ना भूले मिलते हैं किसी और नॉलेजेबल वीडियो के साथ वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद